Global Ultra Solution Company जो की 36 गड़ की है उनके द्वारा सतना शहर की समाज सेवी संस्था आरंब युवाओं की एक नई सोच समीती को प्रदान किये गए 1000 सेनिटाइजर और 1000 मास्क समीती द्वारा बस्तियों में जाकर ये मास्क और सेनिटाइजर वितृत किये जा रहे हैं आज के वित्रन कारिक्रम में सतना नदी के पास और तिघ्रा मोड के पास बस्ती में करीब 500 सेनिटाइजर और 500 मास्क वित्रत किये गए Global Ultra Solution Company के अखिलेश मिश्रा ने बताया कि उनका उदेश है कि लगातार लॉकडाउन खुलने के बाद कुरुना महमारी बढ़ती जा रही है और अभी तक इसकी कोई वैक्सिन नहीं आई है से बचने का उपाय सर्फ और सर्फ मूँ पर मास्क लगाना है और हातों को समय समय पर सेनिटाइज करना है लेकिन बस्तियों में इन सब चीजों का भी अभाव देखा जा रहा है जिसकारण हमारी कमपनी ने निर्ने लिया कि समास सेवी संस्थाओं द्वारा इन्हें बस्तियों में वित्रत किया जाए समीती के अध्यक्ष अंकित रौकी शर्मा ने बताया कि लगातार हमारे सतना शित्र में कोरोना पॉजिटिव के केस बढ़ते जा रहे हैं जिसे मद्दे नजर रखते हुए समीती ने निर्ने लिया है कि लगातार जागरुकता अभ्यान चलाये जाएंगे और सेनिटाइजर और मास्क वित्रत किये जाएंगे जिससे हम और हमारा पूरा सतना कुरोना से जीत हासिल कर ले आज आरम युवाओं के एक नई सो समीती सतना दौरा सतना नदी के पास बस्ती में पहुँचकर जरूत मंदों को हम लोग ने मास्क और सैनिटाइजर वित्रित किया है जिसके कारा राज हमारे समीती दौरा ने यह सनेटाइजर और मास्क वित्रित करने का एक बीड़ा उठाई है जावरुकता कारकम हम लोग ने शुरू किया और इस कपड़े वाले मास्क को हम लोग इसलिए बित्रित कर रहे हैं रोड भी बनाती हैं और भी कई सारे चीजे हैं बड़ी कंपनी है तो उन्होंने यह में दिया तो उनका हम लोग बहुत बहुत धन्वाद कहते हैं